हिंदू धर्म में हर दिन का अपना अलग महत्व है सपता कि सातों दिन किसी न किसी भगवान को समर्पित है और सोमवार का दिन जोकी देवो की देव महादेव को समर्पित है ऐसे में सोमवार के दिन भगवान भोले के भक्त उन्हें प्रसन करने के लिए बहुत से प्रयास करते हैं उनकी पूजा करते हैं बता दे भगवान शिव को भोला भंडारी के नाम से जाना जाता है भगवान शिव को बहुत जल्दी ही खुश किया जा सकता है और एक बार जब महादेव आपसे खुश हो जाते हैं तो आपके उपर से सभी समस्याओं का नाश हो जाता है इसलिए अपने स्पिशल रिपोर्ट में हम आपको बताएंगे सोमवार के कुछ उपायों के बारे में जिन्हें करके आप भगवान भोले को प्रसंद कर सकते हैं आपको बताएं तो सोमवार के दिन शिवलिंग पर केसर मिला दूद अर्पित करने से विवहम में आ रही रुकावटे दूर हो जाती हैं इसके साथ ही स्फीग्र विवा के योग भी बनते हैं धन प्राप्ति के लिए मचलियों को आटे की गोलिया खिलाएं गोलिया खिलाते समय भगवान सुक्सम्रिद्धी के लिए और परिशानियों से छुटकारा पाने के लिए सोमवार को नंदी को हरी घांस खहलाएं गरीबों को भोजन करवाने से घर में कभी भी अनकी कमी नहीं होती इसके साथ ही पित्रों की आत्मा को भी शांती मिलती है तो ये सोमवार को आप जरूर गरीबों को भूजन कराएं जल में काले तिल मिलाकर शिवलिंग का विशेक करते समय ओम नमस्षिवाय का जाप करें ऐसा करने से व्यक्ति को आत्मिक शांती मिलेगी धन की बढ़ोतरी के लिए घर में पारत से निर्मित शिवलिंग स्थापित करके प्रतिदिन पूजा करे सोमवार के दिन आटे से ग्यारा शिवलिंग निर्मित करके ग्यारा बार उनका जलाविशेक करने से संतान प्राप्ति के योग बनते हैं रोगों से मुक्ति हे तू शिवलिंग का 101 बार जलाविशेक करें जलाविशेक करते समय मंत्रों का जाप जरूर करें पापों से मुक्ती और सुखों की प्राप्ति के लिए सुमवार के दिन भोले नात को तिल और जौ अर्पित करे भगवान शिव को जौ अर्पित करने से सुख में वृध्धी और तिल चढ़ाने से पापों का नाश होता है ये कुछ उपाये थे जिने अगर आप सुमवार के दिन करते हैं तो आपको बहुत ही सकारात्मकफल देखने को मिलते हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीचोल से आर्थिक रिपोर्ट